आपका तो पेज अनपब्लिश्ड कर दिया था, जैसे ही आपने फ्लैग बिहेवियर के अगेंस्ट आवाज उठाए, क्या आपका पेज फिर से रिकवर हो गया, क्या फिर से रिस्टोर हो गया, आप इतने दिनों से वीडियो क्यों नहीं डाल रहे, फ्लैग बिहेवियर का सोल्यूशन क्या है, और ना जाने कितने सारे सवाल। तो आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को बताने वाला फ्लैग बिहेवियर का क्या कुछ सोल्यूशन फेसबुक प्लेटफॉर्म पे हो सकता है अभी। तो सबसे पहले मैं कहना चाहूंगा, फेसबुक ने, मैंने फेसबुक के अगेंस्ट जो आवाज़ उठाया था फ्लैग बिहेवियर के इश्यूज को लेके, उसके बाद मेरा जो फेसबुक पेज है उसको अनपब्लिश्ड कर दिया था, उसको सस्पेंड कर दिया था और आज भी वो पेज सस्पेंड ही पड़ा है। सेकेंड पेज मैंने क्रिएट किया था, उसे भी उसी रीज़न के वजह से सस्पेंड किया गया। इसका मतलब है आप सिस्टम के अंदर रहते हुए सिस्टम के अगेंस्ट जाके आवाज़ नहीं उठा सकते। अगर उठाओगे तो आपके आवाज़ को भी कुछ इस प्रकार से दबा दिया जाएगा, जो कि मेरे पेज के साथ भी हो। तो उसके बाद मैंने जो एक्शन लिए थे, जैसे मैंने एक्स पे आके यानी कि Twitter पे आके ट्वीट भी किया था, वही पोस्ट को डालते हुए जो कि सिस्टम के बाहर सिस्टम के अगेंस्ट आवाज़ उठाया था। उस वजह से सिस्टम के बाहर रहने के वजह से इस पोस्ट पे अच्छा खासा आप लोगों की तरफ से रीट्वीट भी आया है, comment भी आया है और इस पोस्ट को लाइक भी किया गया है। और मैंने इस पोस्ट पे मेटा के जितने भी लीडरशिप है टीम, उनको भी टैग किया था ताकि उन तक वो बात पहुंचे और फिर इस लेटर को देखने के बाद फेसबुक इस चीज़ पे एक्शन ले और प्लेटफॉर्म को सुधार। अगर यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा दोबारा, ये सिस्टम के बाहर जाके सिस्टम के अगेंस्ट आवाज़ उठाया था तो हो सकता है सिस्टम को उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, जो कि मैं इनसाइड पे यानी कि फेसबुक के प्लेटफॉर्म पे किया था, जिसको तुरंत ही 12 मिनट के अंदर अंदर मेरे आवाज़ को दबाया गया। अब बात यह है, जो हमने ट्वीट को रीट्वीट करवाए, इसका कोई रिजल्ट आया भी या नहीं, तो मैं कहूँगा इतना भी ज़्यादा रीट्वीट नहीं हुआ। ये अभी देख सकते हो 118 रीट्वीट हुआ है, जो कि इतना ज़्यादा नहीं है। हो सकता है आगे चल के आप लोग अगर मेरे ये ट्वीट को और ज़्यादा रीट्वीट करोगे तो फेसबुक का जो नींद है वो टूटेगा और इस चीज़ के ऊपर फेसबुक के द्वारा एक्शन लिया जाए। हो सकता है हमें बताया ना जाए, मगर बैकएंड टीम उस पर वर्कआउट करे और इस इशू को सॉर्ट आउट कर ले जल्द से जल्द। दोस्तों, यहाँ पे सिस्टम के अगेंस्ट जाके सिस्टम के अंदर मैं आवाज़ उठाने की बात कर रहा हूँ और वो आवाज़ आप लोगों का होने का बात कर रहा हूँ। मगर क्या हुआ, मैंने मेरे पेज को गवा दिया। उसके बाद मैंने जब दूसरा पेज का लिंक दिया बना के, तो आप लोग मुझे कितना सपोर्ट किए, आप देख सकते हो फॉलोअर कितना है अभी पेज पे, 33 फॉलोअर ही बना मेरे न्यू पेज पे। तो आप लोग जब मुझे ही सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो मैं आप लोगों का आवाज़ कैसे उठाऊंगा, सिस्टम के अगेंस्ट जाके कैसे फाइट करूंगा। मुझे चाहिए आप लोगों का सपोर्ट। इसलिए अभी भी जिन्होंने मेरे इस पेज को, यहाँ पे आप लोग अच्छे से लिंक को देख, ये वाला पेज को सपोर्ट नहीं किए हो, सपोर्ट कर दो ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं भी आप लोगों के लिए ऐसी ही आवाज़ उठाता रहूँ फेसबुक के खिलाफ। दोस्तों यहाँ पे आप बात करूंगा क्या हुआ जो पेज अभी लास्ट थर्टीन फोर्टीन पे ऐसे ही मोनेटाइजेशन पॉलिसी वायलेशन से अफेक्टेड हो, क्या हुआ उन पेजों का अर्निंग का, क्या वो अर्निंग रिलीज कर दिया, भले पेज लाल हो गया हो मगर अर्निंग का क्या हुआ। तो मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा, आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इकतीस अगस्त, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आप देख सकते हो जो पेज पे पॉलिसी वायलेशन आया था वो वैसे ही पड़ा हुआ है, फ्लैग बिहेवियर अभी तक नहीं हटा। एक भी इंस्ट्रीम एड को ले लो या बाकी कोई भी टूल्स को ले लो, एक भी टूल फिर से मोनेटाइज नहीं हुआ। ऊपर से अगर बात करो इस पेज का जो पेमेंट फंसा वो भी रिलीज नहीं किया गया। पेमेंट यहाँ पे आप देख सकते हो एस्टिमेटेड डेट ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त दिखा रहा था, जो कि इस साइकिल पे निकलने वाला था एज पर फेसबुक का पे आउट पॉलिसी, मगर क्योंकि पेज पे फ्लैग बिहेवियर आया हुआ है तो ये पेमेंट नहीं मिला। किसी किसी का ये भी डाउट था क्या फ्लैग बिहेवियर इनवॉइस जनरेट होने के बाद आया, चौदह तारीख को आया, किसी ने कहा तेरह तारीख को आया, तो क्या वो इनवॉइस जनरेट जो हो गया वो पेमेंट रिलीज हो गया? तो मैं कहना चाहूँगा नहीं, वो पेमेंट भी रिलीज नहीं हुआ। इन शॉर्ट एक वर्ड पे कहूँ तो पेज पे अगर फ्लैग बिहेवियर आएगा तो पेमेंट रिलीज नहीं होगा अनटिल एंड अनलेस वो फ्लैग बिहेवियर पेज से हट जाए। अगर लिफ्ट आउट हो जाएगा तो आपको ज़रूर पेमेंट जो जितना भी पेंडिंग रहेगा वो पे आउट पे मिल जाए। दोस्तों यहाँ पे अगर मैं कहूँ इसका अभी क्या सोल्यूशन हो सकता है, हम क्रिएटर आवाज़ तो हम उठा रहे हैं और उठाते रहेंगे, मगर अभी प्लेटफॉर्म पे काम करने के लिए हम ऐसा क्या करें, ऐसा क्या तरीका अपनाएं ताकि हम ये फ्लैग बिहेवियर से बच सके या फिर ये फ्लैग बिहेवियर हमारे पेज पे फिर से दोबारा ना आए। तो इसके लिए दोस्तों अभी परमानेंट कोई सोल्यूशन नहीं है और फ्लैग बिहेवियर को भी हटाने के लिए कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। अगर किसी भाई बहन को ये परमानेंट सोल्यूशन पता है तो ज़रूर comment सेक्शन में comment करके बताना ताकि एज ए कम्युनिटी हमें पता तो चले क्या इसका परमानेंट सोल्यूशन हो सकता है। मगर हम आज के इस वीडियो पे कुछ चीज़ों के ऊपर गौर करेंगे जिससे हम लोग बच पाएंगे फ्लैग बिहेवियर से। दोस्तों हमने ऑब्जर्व किया, इवन मैंने जब फ्लैग बिहेवियर का वीडियो बनाया था, जैसे पेजों पे आना शुरू हुआ तो मैंने आप लोगों को एक डेट मेंशन किया था, चौदह तारीख को देखा गया है फ्लैग बिहेवियर बहुत सारे पेजों पे एक साथ आ गया है और बहुत सारे भाई के केस पे बारह तारीख भी हो सकता है, तेरह तारीख भी हो सकता है, नौ दस तारीख भी हो सकता है, मगर मैक्सिमम केस पे तेरह से चौदह इन तारीखों में बहुत सारे पेजों एक साथ फ्लैग हो गया। तो यहाँ पे अगर आप लोग चाहते हो कि आपका पेज का अर्निंग जो फंस जाता है फ्लैग बिहेवियर आने के बाद वो ना फंसे और पेज पे फ्लैग बिहेवियर का इशू भी ना आए, तो आपको अभी के लिए एक ट्रिक अपनाना है। वो ट्रिक है, आपको 12 महीने में पेज से 6 महीने ही इनकम अच्छे से करना है। इसके लिए क्या करना है, आप अगर फर्स्ट से लेके 9 तारीख तक वीडियो पोस्ट करते हो, उसके बाद आपको वीडियो पोस्ट नहीं करना है टिल 16 तक, यानी कि 9 से 16 का जो डेट है उस डेट के बीच कोई भी वीडियो आप एग्रेसिवली पेज पे अपलोड नहीं करोगे, पेज भले वायरल हो या वायरल ना हो। इससे होगा ये फ्लैग बिहेवियर आने का चांसेस जो है वो रिड्यूस हो जाता है। एक चीज़ हम सबसे पहले समझते हैं, ये फ्लैग बिहेवियर कब किस पेज पे आता है। मैक्सिमम केस पे देखा गया है जो पेज हम खरीदते हैं और उसके ऊपर वर्कआउट करते हैं, भले ओरिजिनल कंटेंट लेके करें मगर एग्रेसिवली उस कंटेंट को वायरल करते हैं, और उस वायरल कंटेंट में कुछ चीज़ें ऐसे भी होता है जो कि वायरल होने के लिए थोड़ा सा हम लोग फेसबुक के पॉलिसी को छेड़छाड़ करते हुए ही करते हैं। वैसा अगर आपका भी है तो आपको अभी एग्रेसिव काम नहीं करना है। आपको पहले अगर आपका 1 से 9 तारीख तक कंटेंट डालते हो और अच्छा खासा वायरल होता है तो आपको 9 से 16 का टाइम पे रेस्ट करना है और फिर 16 के बाद से कंटेंट डालना है। और फिर कुल मिला के अगर एक महीने का अर्निंग थाउजेंड डॉलर को क्रॉस कर लेता है तो नेक्स्ट महीने आपको 16 तारीख तक कोई कंटेंट नहीं डालना है। 30 से 16 तक आपको सोए रहना है, कंटेंट आप पब्लिश नहीं करना है, क्योंकि हमारा जो पे आउट बनता है वो नेक्स्ट पे आउट पे ही मिलता है। तो इसीलिए जब तक 16 तारीख खत्म ना हो, 1 से लेकर 16 तारीख तक कोई कंटेंट नहीं डालना है। अगर पिछले महीने इनकम हो जाए, फिर इनकम जब रिलीज हो जाता है फिर आप कंटेंट डालो, फिर चुप बैठो, फिर कंटेंट डालो, फिर चुप बैठो। इसी तरीके से अगर आप अभी कंटेंट को चलाओगे तो आपका पेज पे फ्लैग पॉलिसी का इशू जो है, वायलेशन जो है वो नहीं आएगा, पेज आपको लाइव रहेगा और अर्निंग भी होता रहेगा। ये ट्रिक फिलहाल आपको अपनाना है अगर आप चाहते हो आपके पेज पे फ्लैग बिहेवियर का इशू ना आए और आए भी तो अर्निंग रिलीज हो जाए। ये ट्रिक अभी बहुत सारे क्रिएटर अपना रहा है, आप भी अपनाओ तो आप फ्लैग बिहेवियर से बच सकते। बाकी जो ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर है जिनका आप ये मान के चलो कि कोई पेज खरीदता नहीं है, बाय नहीं करता, कोई पॉलिसी के अगेंस्ट तो छोटा मोटा भी नहीं जाता, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है सॉफ्ट पॉर्न हो जाता है, सॉफ्ट एडल्ट हो जाता है और कोई कोई चीज़ होता है जैसे मार काट पीट ये सब दिखाता है, शॉर्ट फिल्म शॉर्ट मूवी ये सब कंटेंट में ये आना लाजमी है क्योंकि उनसे ही एंगेजमेंट बनता है, उससे ही वायरल फैक्टर आता है। उन कंटेंट में ही आने का चांसेस ज़्यादा है। बाकी जो कुकिंग कंटेंट बनाता है या फिर ब्लॉग बनाता है या फिर ओरिजिनल कंटेंट पे काम कर रहा है, पुराना आईडी से पेज क्रिएट किया हुआ है, बहुत टाइम से पेज का एस्टेब्लिशमेंट सेटअप है, उस पे देखा गया है बहुत ही कम प्रतिशत में फ्लैग बिहेवियर आता है। तो उन जो क्रिएटर है उनको ये ट्रिक अपनाना नहीं है। आप लोग नॉर्मल 1 से लेके 30 तक कंटेंट डालते रहो भाई, आपके पेज पे इशू आने का चांसेस बहुत बहुत रेयर है। मगर जिनको अभी आ रहा है वो वो लोग हैं जो एक पेज खरीदता है, मोनेटाइज हुआ, उस पर काम करता है, उसको वायरल करता है और पैसा कमा लेता है। उन लोगों के लिए अभी जो मैंने बचने का तरीका बताया है उसको इम्प्लीमेंट करते हुए काम करते रहना है जब तक इसका कोई पर्टिकुलर सोल्यूशन ना मिल। बाकी फेसबुक के अगेंस्ट जो मैं आवाज़ उठाया हूँ उसको और बुलंद करूँगा। इसके लिए मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और सपोर्ट करने के लिए आपको मेरे हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो करना। अगर आप लोग फॉलो करोगे, मेरा ऑडियंस बेस ज़्यादा होगा, तो मैं अगर एक चीज़ डालूंगा और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाएगा, तब उस पर एक इम्पैक्ट पड़ेगा और फेसबुक के नज़र में आएगा, तो फेसबुक का टीम उस चीज़ के ऊपर गौर करके उसको सॉल्व करने की कोशिश करेगा। और उसके लिए चाहिए सपोर्ट, और सपोर्ट के लिए सारे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, ओरिजिनल लिंक पे आओ, क्लिक करो, फॉलो करो और फिर जब मैं आवाज़ उठाता हूँ उस पर भी सपोर्ट दिखाओ, तब जाके हम लोग इकट्ठा मिलके ये जो इशू है इसका पर्टिकुलरली सोल्यूशन कर पाएंगे, जिससे काफ़ी सारे क्रिएटर का, वो एग्रेसिव क्रिएटर हो, जेन्युइन क्रिएटर हो, नॉन क्रिएटर हो, सबका भला हो। मिलते हो अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मैं नाम करो दोस्तों, बाय।